पुल्वामा में वीर भारतीय सैनेकों पर कायरता पूर्वक हमले में शहीद जवानों को श्रदा अंजली देने का सिलसिला लगातार देश में जारी हैं। इसाथ ही सरकारी कर्मचारियों ने भी मोधी सरकार से अपील करी कि इस कायरता पूर्वक अमलेका पाकिस्तान को मूब तोड जवाब देना चाहिए और जोश इस कदर था कि भारत का हर नागरिक अब आतंक्वाद और पाकिस्तान के खड़ा हो चुका है लोगों का कहना है कि भारत शांती प्रियेक देश है लेकिन वीर जवानों पर जिस तरीके से कायरता पूर्वक हमला हुआ उसे अब देश का कोई नागरिक सहने को तयार नहीं है और हर कोई अब इस हमले का बद्दा पाकिस्तान से लेना चाहता है न सिर्फ है सरकारी कर्मचारी बलकि लोगों के अंदर इसकदर उत्साह है कि अस्पतालों में भरती मरीज भी बीमार होने के बावजूद पाकिस्तान से बदला लेने का मन बना चुके है लोगों के खिलाव खिलाव क क्या कुछ कदम उठाती है सराज की पूजा के बारे हो तूँ हम लोगों ने जब पिछले दिनों तीन दिन पहले पुलवामा जब हमारे 40 जवाई शहीद हो गई और हम ने टीवी पर देखा है कि एक माँ बिलखती हुई, बेहनों को बिलखते हुए देखा, बच्चों को बिलखते हुए देखा तो मन बहुत व्यत्थित हुआ बहुत दुखी हुआ इसी परिपेख्ष में मारत सरकार को मजबूत करने के लिए हमने आज ये शांती यज रखा उन जवानों की शांती के लिए आत्मा की शांती के लिए हमने आज श्रदानीलिस हवा रखी यहां अपने वैंक में ताकि हम भ पाकिस्तान सुन ले हमारी बात को कि ये हिंदुस्तान जो है महाराना प्रताप का देश है ये धरती जो है शिवाजी राने की है ये धरती रानी जासी की है हमारी जो माताई बेहने जब दुर्गा का रूप धारन कर लेगी तो पाकिस्तान जैसे देश का वजूद इस विश् करेगा आतंक वाद का सामना करेगा यही हम संदेश पाकिस्तान को देना चाहते हैं कि क्या कहेंगे जो आपको मालूम पड़ा है उसके बारे में मुझे जब से यह पता लगा है यह हमारे भारती यह समय को पर पाकिस्तान ने ना बर्दों वाली है कि ए उससे मैं बहुत हुँ और मैं यह आकांच्छा है कि भारे सरकार इस घटना का इतना प्रतिजूर्थ दे इसके बदला ले ताकि पाकिस्तान फिर दुवारा यह हरकत करने के हिम्मत नज उटा सके मैं वीश शहीद सैनिक्स शहीद सैनिकों का कुल नमर करता हूँ सब्धान जली देता हूँ आप भारे सरकार से अपे चाहता हूँ यह सुधर आंते शेवरा हूँ